Hello everyone, welcome to Exademy redefining education. Kukley Oyashio ये क्या है? एक कोल्ड करंट है। कुकले, कुकले, कुकले ओयाशियो ये क्या है? एक कोल्ड करंट है। कुकले ओयाशियो क्या है? एक कोल्ड करंट है। Article which allowed Sikhs to give keep a sword और स्मॉल डैगर और किरपान, जो छोटा सा चाकू टाइप का होता है ना, जो पंजाबी लोग, सिख लोग रखते हैं अपने पास में, उसको क्या बोलते हैं? उसको डैगर बोलते हैं, डैगर या किरपान। वो कौन सा आर्टिकल परमिशन देता है? Article 25। Which article allowed Sikhs to keep a sword और स्मॉल डैगर, kirpan, 25। Largest producer of cotton, cotton का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर पूरे दुनिया में कौन है? चाइना। सी से कॉटन, सी से चाइना। और इंडिया में क्या है? कैलकाटा है। कॉटन मिल सबसे पहले कहाँ पे आया? कैलकाटा में, ठीक है। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन पूरा वर्ल्ड में क्या है? चाइना। और पहला कॉटन मिल भारत में कहाँ कहाँ पे आया था? कैलकाटा में। कुकले ओयाशियो ये क्या है? कोल्ड करंट है। ओयाशियो, ओयाशियो, कुकले ओयाशियो कोल्ड करंट है। Article which allowed Sikhs to keep a sword और स्मॉल डैगर और kirpan, article 25। Largest producer of cotton क्या है? कौन है? चाइना। अब देखो सीरीज देखना है, पहले फाहियन आया, फाहियन के बाद आया अलबरूनी, अलबरूनी के बाद हुआ बैटल ऑफ पानीपत। ये तो सिंपल सा बात है, बैटल ऑफ पानीपत तो ऑब्वियसली इधर होगा ना, मतलब एंशिएंट इंडिया में फाहियन चाइनीज पिलग्रिम आए थे, उसके बाद फिर फाहियन आया, फिर अलबरूनी आया, उसके बाद फिर बैटल ऑफ पानीपत हुआ। तो ये सीरीज तो बहुत आसान है। Foreign bank having maximum branches in India, कौन सा फॉरेन बैंक है जिसका इंडिया में सबसे ज़्यादा ब्रांचेज है? Standard and Chartered Bank, Standard and Charter Bank. ये जो कौन सा बैंक है? स्टैंडर्ड एंड चार्टर बैंक है जिसका सबसे ज़्यादा ब्रांचेज इंडिया में है। कौन सा फॉरेन बैंक है जिसका सबसे ज़्यादा चार्ट ब्रांचेज है? ऑब्वियसली जो स्टैंडर्ड होगा और चार्टर्ड होगा उसका ही ब्रांच होगा। जो स्टैंडर्ड बैंक होगा ना, तो Standard and Chartered Bank. Typhoon originated in, typhoon कहाँ से ओरिजिनेट हुआ था? चाइना सी से। टाइफून कहाँ से ओरिजिनेट हुआ? चाइना सी से। कुकले या ओआशियो क्या है? कोल्ड करंट है। Article which allowed Sikhs to keep a sword और स्मॉल डैगर और kirpan, article 25। Largest producer of cotton कौन है दुनिया में? चाइना। फाहियन आया, फिर अलबरूनी आया, फिर बैटल ऑफ पानीपत हुआ। Foreign bank having maximum branches in India, Standard and Chartered Bank. Typhoon कहाँ पे ओरिजिनेट हुआ? चाइना सी में ओरिजिनेट हुआ। Committee established by Banindra Kumar Ghosh, कौन सा कमिटी एस्टैब्लिश किया था बनिंद्र कुमार घोष ने? कौन सा कमिटी बनाया था? अनुशीलन समिति। बनिंद्रनाथ, बनिंद्र कुमार घोष ने कौन सा कमिटी बनाया था? अनुशीलन समिति। कमिटी बनिंद्रनाथ घोष ने, बनिंद्रनाथ घोष ने कौन सा कमेटी एस्टैब्लिश किया था? अनुशीलन समिति। Palace of Akbar having Buddhist impact, Akbar का वैसा पैलेस का नाम बताइए जहाँ पे बुद्धिस्ट इम्पैक्ट है। पंचमहल, पंचमहल, पंचशील याद कर रहे हो? बुद्धिस्ट का है ना, पंचशील किसका है? बुद्धि, बुद्धा का है, तो पंचमहल होगा। Palace of Akbar having Buddhist impact, Panchmahal.
First British to come during the period of Akbar, पहला ब्रिटिश बताइए जो अकबर के पीरियड में आया। Ralph Fitch, Ralph Fitch, Ralph L A L P H, Ralph Fitch, F I T C H. पहला ब्रिटिश जो अकबर के टाइम पे आया था कौन था वो? Ralph Fitch, Ralph Fitch. Amir e Koh department was started by Muhammad bin Tughlaq. Amir e Koh, Amir e Koh, देखो विजडम था उसके पास में, विजडम था तो वाइज, वाइज रूलर कौन था दिल्ली सल्तनत का? मोहम्मद बिन तुगलक। और उसी विजडम के आधार पे उसने क्या स्टार्ट किया था, एक डिपार्टमेंट स्टार्ट किया था, आमिर ए कोह, आमिर ए कोह, आमिर ए कोह, Amir e Koh department was started by Muhammad bin Tughlaq. First British to come during the period of Akbar, Ralph Fitch. Palace of Akbar having Buddhist impact is Panch Mahal. Committee established by Banindranath Ghosh, Anushilan Samiti. Typhoon originated in China Sea. Foreign bank having maximum branches in India, Standard and Charter Bank. पहले फाहियान आया, फिर अल्बरूनी आया, फिर बैटल ऑफ पानीपत हुआ। लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन कौन है दुनिया में? China. Article which allowed Sikhs to keep a sword और स्मॉल डैगर और किरपान 25। कुकले और ओयाशियो क्या है? कोल्ड करंट है। कुकले और ओयाशियो क्या है? कोल्ड करंट है। Article which allowed Sikhs to keep a sword और स्मॉल डैगर और kirpan 25। Largest producer of cotton China. Fahien आया, फिर अल्बरूनी आया, फिर बैटल ऑफ पानीपत हुआ। Foreign bank having maximum branches in India, कौन सा बैंक है वो? Standard and Charter Bank. Typhoon originated in कौन सा sea? China Sea. Committee established by Banindranath Ghosh, sorry Banindra Kumar Ghosh. Banindra Kumar Ghosh ने कौन सा कमिटी को एस्टेब्लिश किया था? आ, Anushilan Samiti. Palace of Akbar having Buddhist impact, Panch Mahal. First British to come during the period of Akbar, Ralph Fitch. Amir Koh department was started by Muhammad bin Tughlaq. अब कुछ सर्च सेंचुरीज हैं, उनका या कनेक्शन बनाना है कि कौन कहाँ पे है। भरतपुर बर्ड सेंचुरी, भरतपुर कहाँ है? ये तो राजस्थान में है, तो भरतपुर कहाँ है? राजस्थान में। सो भरतपुर बर्ड सेंचुरी राजस्थान में। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आसाम में। मेरा एक दोस्त है मानस, वो आसाम का है, तो मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे है? आसाम में। Dudhwa bird sanctuary, Dudhwa bird sanctuary कहाँ पे है? यूपी में। दुधवा बर्ड सेंचुरी यूपी में, याद आ रहा है ना? दुधवा गाय काओ, याद आ रहा है? यूपी। और गिर नेशनल पार्क ये तो गुजरात में है। फिर Jharkhand was known by which name in Mahabharat, या पुंडरीकाक्ष तनोहरी, याद आ रहा है? पुंडरीक। फिर Lakh Baksh in medieval India, Lakh Baksh, Lakh Baksh in medieval India किससे कनेक्टेड है? कुतुबुद्दीन ऐबक से। लाख बख्श, बक है इसमें Qutubuddin Aibak, Lakh Baksh Qutubuddin Aibak. Islands in Andaman Nicobar group, Andaman Nicobar group में कितने आइलैंड्स हैं? 572 आइलैंड्स हैं। अंडमान निकोबार ग्रुप में कितने आइलैंड्स हैं? 572 आइलैंड्स हैं, इतने सारे आइलैंड्स हैं। Number of Lok Sabha seats in Jharkhand 14 है। Number of legislative assemblies in Jharkhand कितना है? 81 है।
कैलोलॉजी किसका स्टडी है? कैलोलॉजी ब्यूटी का, मतलब एस्थेटिक्स, ब्यूटी और एस्थेटिक्स का स्टडी को क्या बोलते हैं? कैलोलॉजी। फ्लावर के स्टडी को बोलते हैं एंथोलॉजी, कलर्स के स्टडी को बोलते हैं क्लोरोलॉजी, और क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिजम्स को बोलते हैं taxonomy. Increase in temperature of air increases its capacity to absorb water vapour, क्या बात सही है? हाँ, टेम्परेचर अगर एयर का टेम्परेचर अगर हम बढ़ा देंगे ना तो वाटर वेपर को ज़्यादा वो एब्जॉर्ब कर पाएगा। ब्रह्मपुत्र रिवर को तिब्बत में क्या बोलते हैं? सैंगपो, टी सैंगपो, तो हम लोग पढ़ते हैं सैंगपो। ब्रह्मपुत्र रिवर को तिब्बत में क्या बोलते हैं? सैंगपो। टैगोर ऑफ पंजाब किसको बोलते हैं? पूरन सिंह को। टैगोर ऑफ पंजाब किसको बोलते हैं? पूरन सिंह को। कंकरेंट लिस्ट कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। और डीपीएसपी कहाँ से लिया गया? आयरलैंड से। डीपीएसपी कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। कंकरेंट लिस्ट कहाँ से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया से। डीपीएसपी कहाँ से लिया गया है? आयरलैंड से। और कंकरेंट लिस्ट कहाँ से लिया गया? ऑस्ट्रेलिया से। टैगोर ऑफ पंजाब कौन है? पूरन सिंह। ब्रह्मपुत्रा रिवर को क्या बोलते हैं तिब्बत में? Tsangpo. Increase in temperature of the air increases its capacity to absorb water, क्या बात सही है? यस। कैल्कोलॉजी क्या है? Study of beauty and aesthetics. Anthology क्या है? Study of flower. Chlorology क्या है? Study of colours. Taxonomy क्या है? Classification of organisms. Jharkhand में विधानसभा कितने सीट्स हैं? 81। और लोकसभा कितने सीट्स हैं? 14। अंडमान निकोबार ग्रुप में कितने आइलैंड्स हैं? 572। लाख बख्श इन मेडिएवल इंडिया किससे कनेक्टेड है? बक है इसमें तो कुतुबुद्दीन ऐबक होगा। झारखंड को मु-, म-, महाभारत में क्या बोला गया है? पुंडरिक। गिर नेशनल पार्क कहाँ है? गुजरात में। दुधवा बर्ड सेंचुरी कहाँ है? गुजरात, यूपी में। मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ है? आसाम में। और भरतपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ है? राजस्थान में। आमिर को डिपार्टमेंट, अ, वाज स्टार्टेड बाय, किसने स्टार्ट किया था? ऑब्वियसली जो वाइज होगा वही। वाइज कौन है? सल्तनत, अ, मोहम्मद बिन तुगलक। और first British to come during the period of Akbar was Ralph Fitch. Ralph Fitch. Palace of Akbar having Buddhist impact, Panch Mahal. Committee established by Banindra Kumar Ghosh, Anushilan Samiti. Typhoon originated in China Sea. Foreign bank having maximum branches in India, Standard and Chartered Bank. पहले फाइन आया, फिर अल्बरूनी आया, फिर बैटल ऑफ पानीपत हुआ। फिर लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन कौन है पूरे दुनिया में? चाइना। कौन सा आर्टिकल 6 को एक स्मॉल स्वॉर्ड या स्मॉल डैगर या किरपान रखने का अलाउ करता है? 25। कुकले या ओयाशियो क्या है? Cold current. Bye bye.